हेलो बच्चों, कुछ बच्चों को ये प्रॉब्लम होती है या फिर ये डाउट रहता है कि मेन के पेपर में बैठ के बैठने से पहले मेरे दिमाग में उसे कौन, कौन सा फिगर होना चाहिए, कौन से मार्क्स होने चाहिए, मैं सोचूं कि जो इतने मार्क्स मेरे को इस पेपर के अंदर लेके आने हैं, तो I will say ऐसा कोई मार्क्स नहीं होना चाहिए। इसकी एनालॉजी मैं क्रिकेट से ही दूंगा। क्रिकेट में विदाउट पिच के बारे में कुछ भी जाने हुए I can not सी कि इसके, इस पिच के लिए ऑप्टिमम स्कोर क्या होगा। मैं पहले से नहीं बोल सकता हूँ कि यार 300 मार्क्स शायद इस पर इनफ रहेंगे, 300 रन इस पर इनफ रहेंगे, इस तरीके से चीज़ नहीं बोला जा सकता। और तुमने ऐसा देखा भी होगा कभी-कभी एकदम टीम कोलैप्स कर जाती है कि थर्टी मार्क्स पे ही, सॉरी थर्टी रन्स पे ही मान लिया 5 विकेट गिर गए, 6 विकेट गिर गए। उसका रीज़न ये हो सकता है कि पिच टफ थी और उन्होंने ज़्यादा तेज़ मार्क्स, ज़्यादा तेज़ रन बनाने के चक्कर में वो आउट होते चले गए। सिमिलर चीज़ पेपर के अंदर है। अगर मैं कोई भी मार्क्स लेके सोचूंगा कि यार इतने मार्क्स पे वो मिला था, कॉम साइंस मिला था, तो मेरे को 230 मार्क्स तो आने ही चाहिए, उसके हिसाब से अगर मैं पेपर अटैम्प्ट करना चालू कर दूं और मान लिया पेपर काफ़ी टफ आ गया और उसमें मान लिया 180 मार्क्स ही सफिशिएंट है, तो जब मेरे से क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहे होंगे पहले आधे घंटे में, मतलब मैं अपना रन रेट निकाल के देखने की कोशिश करूँगा कि आधे घंटे में इतने क्वेश्चन होने चाहिए 230 240 तक पहुँचने के लिए, और वो नहीं हो रहा है तो मैं पैनिक कर जाऊँगा। जबकि एक्चुअल में तुम्हारे साथ ऐसा हो सकता है कि वो जो तुम्हारी शिफ्ट में जो पेपर है उसमें काफ़ी कम मार्क्स पे ही तुम्हें वो डिज़ायर्ड रैंक मिल जाए। तो हमें कभी भी ये कोई भी मार्क्स का फिगर दिमाग में लेके नहीं बैठना चाहिए, क्योंकि उससे कोई फ़ायदा नहीं होता। नुकसान तो बहुत सारा हो सकता है कि बहुत टफ पेपर में अगर हम 230 मार्क्स का हिसाब से अटैम्प्ट करना चालू कर दें, फिर उसमें बच्चों को लगता है यार ये, ये तो हो नहीं रहा, तो इससे बढ़िया तुक्के ही मारो, और बाहर आके पता लगा कि पेपर अल्ट्रा टफ था। क्योंकि तुम अगर 2021 का I will say कि ज़रूर जाके शिफ्ट वाइज ये देखो कि कितने मार्क्स पे कितना परसेंटाइल आया, तो तुम्हारा फंडा खूब क्लियर हो जाएगा कि जो स्प्रेड है वो काफ़ी बड़ा होता है, बहुत छोटा सा नहीं होता, निग्लिजिबल नहीं होता, काफ़ी बड़ा स्प्रेड होता है। और उसके हिसाब से अगर दो डिफरेंट शिफ्ट के बच्चों ने, जैसे किसी किसी शिफ्ट में तो 250 मार्क्स आने पे भी परसेंटाइल अच्छा नहीं आया, तो 250 मार्क्स आने पे भी परसेंटाइल अच्छा नहीं आया, तो ऐसे में बच्चा हो सकता है कि उसने 230 का आ, सोचा हो और वो 230 उसे लगे कि मार्क्स आ गया और वो एकदम रिलैक्स हो जाए, पेपर में उसकी परफॉर्मेंस कॉम्प्रोमाइज़ हो जाए। तो ऐसा कुछ भी नहीं होना चाहिए। हम तो सीधा सीधा ये है, पेपर में बैठते समय पहले मैं, मेरे को क्या सोचना चाहिए कि मैं ईजीएस्ट क्वेश्चन पूरे पेपर के छाट के तीनों सब्जेक्ट में वो करूँगा विदाउट कैलकुलेशन मिस्टेक, जितना भी मिनिमम मिस्टेक होगा वो करते हुए। ऑफकोर्स अगर हम दिमाग पे अगर मार्क्स का कोई प्रेशर नहीं हो तो हमसे मिस्टेक्स भी कम होंगी, मेरा कहने का मतलब ये है। और फिर जो दूसरा राउंड है उसमें जो जो डूएबल क्वेश्चन मेरे को लगेगा उसके ऊपर हम टाइम इन्वेस्ट करेंगे, तो अपने आप जो तुम्हारी प्रिपरेशन होगी एंड जो पेपर का टफनेस लेवल होगा उसके हिसाब से अपने आप तुम्हारे ऑप्टिमम मार्क्स आ जाएंगे। तो I hope it will be useful for you. All the very best.